जब मैं अपने एस एस बी के लिए प्रिपेयर कर रही थी ना, तो मेरे एक इंग्लिश के प्रोफेसर होते थे जिन्होंने मेरे क्लासमेट में काफ़ी चेंजेस ऑब्जर्व करे। He used to be depressed most of the times. तब मेरे प्रोफेसर ने कुछ ऐसी बात बोली थी जो हमेशा मेरे साथ रही, specially during the times of despair. उन्होंने कुछ ऐसा बोला कि हर आती जाती सांस में ऊपर वाले का शुक्र अदा करो, क्योंकि बहुतों को तो वो भी नसीब नहीं होती है। अगर हम रिपोर्ट्स की माने तो हर साल करीब आठ लाख लोग suicide से जान गंवाते हैं, जिसका मतलब है कि हर चालीस सेकंड में एक मौत होती है। तो आज हम बात करने वाले हैं suicide जैसे सेंसिटिव टॉपिक के बारे में। पर इसे स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे एक चीज़ कहना चाहूँगी कि आपकी परेशानियाँ, आपके सुख, आपके दुख तभी तक हैं जब तक आप हैं। तो ऐसा कुछ भी करने से पहले kindly respect your presence on this planet. तो मैं हूँ गार्गी शर्मा फ्रॉम TarunIAS और आज हम बात करने वाले हैं suicide के बारे में। आखिर suicide होता क्या है? नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो के अनुसार suicide एक पर्सनल ट्रेजेडी है जो एक इंसान की प्रीमेच्योरली जान ले लेती है। और बात सिर्फ यहीं ख़त्म नहीं होती है, इसके रिपल इफेक्ट्स होते हैं आपकी फैमिलीज़ पे, फ्रेंड्स पे, आपकी कम्युनिटी और आपकी सोसाइटी पे, जो कि मेजरली नेगेटिव होते हैं। ऐसा कहा जाता है कि जो मेजॉरिटी ऑफ सुसाइड्स हैं वो एक कारणवश नहीं बल्कि अनेक कारणवश होते हैं, जैसे कि आपके पर्सनल और आपके सोशल फैक्टर दोनों ही कंड्यूसिव ना हो। लेकिन कई केसेस में ऐसा होता है कि कुछ ऐसा बहुत स्ट्रॉन्ग इंसिडेंट हो जाता है कि इंसान suicide की तरफ बढ़ा चला जाता है और हीट ऑफ the moment में वो ये गलत कदम उठा लेता है। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास एक जॉब थी जिस पे आपकी पूरी फैमिली डिपेंडेंट थी और आपकी वो जॉब चली गई। उस हीट ऑफ the moment में क्या होगा कि आपको लगेगा अब तो सब खत्म हो गया है, अब तो मेरी दुनिया ही खत्म हो गई है, मैं अपने घर वालों से क्या कहूँगा, मैं क्या करूँगा। ऐसे मोमेंट पे ये सब क्वेश्चन करने की जगह आपको थोड़ी देर बैठना चाहिए और उस मोमेंट को पास होने देना चाहिए। और जब वो चला जाएगा, वो बुरा वक्त चला जाएगा, तब आपको अंदाज़ा होगा कि आप कितने गलत थे लाइफ को लेकर। ये अप्स एंड डाउन्स है लाइफ के जो सबकी लाइफ में आते हैं। तो ये है आपकी suicide की डेफिनेशन। आगे देखते हैं कि स्टैट्स क्या कहते हैं। थोड़े से स्टैट्स के बारे में हमने बात कर ली है, लेकिन इसमें से जो सबसे डिस्टर्बिंग स्टैट मुझे लगा वो ये है कि for every successful attempt of suicide there are more than twenty suicide attempts, जिसका मतलब है कि एक इंडिविजुअल फाइनली अपनी जान लेने से पहले बीस बार इसे करने का सोच चुका होता है और ट्राई कर चुका होता है। कोई भी इंसान ऐसी लाइफ ना जिए जो जो वो फाइनली ख़त्म करने से पहले, मरने से पहले इतनी बार मर चुका हो। We should always live happily no matter how tough the situation is, क्योंकि सबको सब कुछ नहीं मिलता है। There is always a sense of missing in everyone's life, but always remember that there is a sense of belonging as well.
अगर हम लेंसेट की बात करें तो अकॉर्डिंग टू लेंसेट India में सबसे ज़्यादा suicide कमिट होते हैं हर साल। India ranks number one in the number of suicide that happens. अब one lakh sixty four thousand and thirty three suicides were reported in India during twenty twenty one, showing an increase of seven point two percent as compared to twenty twenty, जिसका मतलब है that people found it difficult to integrate in the society in post COVID times. एक हाइक आया था suicides का आपके कोविड के वक्त, लेकिन उसके बाद एक आपका हाइक आया कोविड के बाद। फिर in India suicide has become the number one cause of death among those age fifteen to twenty nine years. तो प्लीज़ याद रखिए कि ये जो एज होती है ना, हमारी जो भी ऑडियंस इस एज ग्रुप के बीच की है, ये बहुत ही फॉर्मेटिव स्टेज होती है। यहाँ पे कुछ भी फाइनल नहीं होता। अगर आपको सक्सेस मिल गई है इस एज में तो वेल एंड गुड, अगर नहीं मिली है तो भी वेल एंड गुड। आखिर के एफ सी के जो ओनर थे उन्हें सिक्सटी फाइव की एज में जाके सक्सेस मिली थी। तो it's fine, it's experimental and formative stage. Nothing is final and nothing is fatal in this age. आप एक्सपेरिमेंट करिए अपनी एजुकेशन के साथ, अपने साथ। कभी कभी हमारे पॉइंट्स मिस आउट हो जाते हैं, लेकिन हमेशा नहीं होता। There is always light and hope in the end of the tunnel. उसके बाद the age group eighteen to forty five years remain the most vulnerable and accounts for the for around two third of the suicides in twenty twenty one. तो देखिए, सबसे ज़्यादा जो वनरेबल सेक्शन है, सबसे ज़्यादा जो वनरेबल सेक्शन है वो है आपका eighteen to forty five years वाला, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल स्टेज होती है एक इंसान की। इसमें कई रिस्पॉन्सिबिलिटी होती हैं, अपनी एजुकेशन की, उसके बाद अपनी फैमिली की, फिर अपने पेरेंट्स की और अपने बच्चों की। तो कई बार इंसान रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में बहुत दब जाता है और कभी कभी आपके पर्सनल या आपके प्रोफेशनल और आपके सोशल सर्कमस्टांसेस ऐसे हो जाते हैं कि आपको लगता है कि आगे बढ़ना लाइफ में बिल्कुल ही इम्पॉसिबल हो चुका है। उसके बाद women constitute around twenty seven percent of all the suicide that happens in India. Twenty seven percent of all the suicide, ठीक है। और उसमें से भी जो फिफ्टी परसेंट सुसाइड्स हैं वो करती हैं आपकी हाउसवाइफ्स। इसीलिए कहा जाता है कि आप अपनी फाइनेंशियल, अपनी प्रोफेशनल, अपनी सोशल इंडिपेंडेंस को ना ना गवाइए। क्यों? क्योंकि जब तक आप सोसाइटी में इंटीग्रेट नहीं होंगे, आप घर से बाहर नहीं जाएंगे, आप लोगों से नहीं मिलेंगे, तो आप सोसाइटी के इवॉल्विंग पैटर्न को कैसे समझेंगे? अगर हम ग्लोबल एवरेज की बात करें तो ग्लोबल एवरेज में वुमेन और गर्ल्स जो India में suicide कमिट करती हैं उनका रेशियो दुगना है as compare to the ones over the globe. अब बात करते हैं कि इंसान इंसान suicide करता क्यों है। What are the main drivers of suicide? सबसे पहले है आपके पर्सनल फैक्टर्स, फिर आपके सोशल फैक्टर्स, फिर इकोनॉमिक एंड अदर्स।
तो देखिए, मोस्टली क्या होता है, पर्सनल फैक्टर्स में आपके जनरल फैक्टर्स आ जाते हैं कि आपको रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स हैं या आपको साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं, आपकी मेंटल हेल्थ ठीक नहीं है। पहले क्या होता था कि होता ये सब पहले भी था, जैसे हमारे पेरेंट्स कह देते हैं कि अरे ये तो तुम्हारी एज की परेशानियां हैं, हमारी एज में तो नहीं होती थी, ऐसा होता था, लेकिन उस वक्त पे उन्हें भूत बाधा और इन सब का नाम दे देते थे। आज के टाइम में क्योंकि हम और एजुकेटेड हैं, हम और अवेयर हैं, तो हमको पता है कि एग्जैक्टली होता क्या है। और अच्छी बात यह है कि काउंसलिंग और कंसल्टेंसी अवेलेबल है। फिर आते हैं आपके सोशल फैक्टर्स। या तो आप बहुत ही ज़्यादा इंटीग्रेटेड हैं सोसाइटी में और फिर आपको एकदम से लगता है कि मैं कर क्या रहा हूँ, जिसका मतलब है कि आपकी बहुत एक्सट्रोवर्ट पर्सनैलिटी है, या फिर आप बहुत ही ज़्यादा सोसाइटी के बाहर हैं, बहुत ज़्यादा इंट्रोवर्ट हैं और तब भी आपको लगता है कि मैं कर क्या रहा हूँ। ये दोनों ही फैक्टर्स जो हैं अगर बहुत ही एक्सेस में हों तो ये आपको प्रमोट करते हैं suicide की तरफ। ऐसा अब ज़रूरी नहीं है, बट ये सोशल फैक्टर्स में काउंट होता है। एक चीज़ जो सोशल फैक्टर में और काउंट होती है वो होती है कि आपका वर्क इन्वायरमेंट कैसा है, आपका फैमिली इन्वायरमेंट कैसा है। जैसे कि अगर आपके वर्क इन्वायरमेंट में बुलिंग है, हरासमेंट है, तो you are more prone to be driven towards suicide. या फिर जैसे कि हमारी L G B T Q community है, L G B T Q community में क्या है कि उन लोगों को ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन झेलना पड़ता है as compare to the ones who are straight in their sexual orientation. तो they have a ratio of more than two two to three times, all right, in terms of committing suicide. But देखिए, जो इन कम्युनिटीज से भी हैं उनसे भी मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि it's fine to be who you are and no one's perceptions define you. किसी का कुछ भी परसेप्शन डिफाइन नहीं करता है। अगर आप किसी भी एज ग्रुप में हैं और आपको लगता है कि नहीं मैं ऐसा दिखता हूँ, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ, तो वो दो साल बाद चेंज हो जाएगा। You just have to stay calm and stay in the situation. Then comes your economic reasons. देखिए क्या होता है कि ओवरवेलमिंग डेप्ट होना, बहुत ज़्यादा गरीबी होना, ये सब भी एक रीज़न होते हैं आपके suicide की तरफ। लेकिन पैसा कमाया जा सकता है, it's a tangible thing, right. मुझे पता है कि बहुत मुश्किल होता है लेकिन इम्पॉसिबल नहीं होता है, और जब तक कुछ इम्पॉसिबल ना हो तब तक आपको उस पर गिव अप नहीं करना चाहिए। फिर आते हैं आपके अदर रीजंस आते हैं जिसमें कि um, आप कुछ भी ले लीजिए कि आपके इन्वायरमेंटल रीजंस ऐसे हैं या आपको रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स हो गई कि एकदम से आपकी लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप टूट गई तो आपको लगता है अरे अब तो कुछ हो ही नहीं सकता, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। You are in you are living in twenty first century and everything is curable, सब कुछ क्योरेबल है।
Then rising suicide among students. अब हम बात करने वाले हैं कि स्टूडेंट्स इतना suicide क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ही अलार्मिंग रेट पे हो रहा है। तो सबसे पहले evolving psychological and physical processes. देखिए क्या होता है कि हम जब बच्चे होते हैं ना और हम बड़ों की तरफ ट्रांजिशन कर रहे होते हैं, स्कूल से कॉलेज जाते वक्त का टाइम, जो बीच का टाइम होता है, बड़ा ही क्रूशियल सा होता है, ठीक है। इसमें बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं, बहुत प्रेशर होता है, क्योंकि आप अपनी लाइफ का होल्ड लेने वाले होते हैं, आप अकाउंटेबल होते हैं अपनी लाइफ के लिए। और मैं उन लोगों की बात करूंगी जो लोअर मिडिल सेक्शन से आते हैं हमारी सोसाइटी के लिए, उनके लिए तो ये वो पॉइंट होता है जहाँ वो वक्त से पहले पड़े बड़े हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें कमाना होता है और उन्हें पढ़ना भी होता है। सो, इसमें क्या है कि आपके जब साइकोलॉजिकल पैटर्न्स इवॉल्व हो रहे होते हैं ना, तो आप समझ जाते हैं कि अमीरी क्या है, गरीबी क्या है, हम किस स्ट्रेटा में हैं, सुंदर क्या है, बदसूरत क्या है। हम अपने आप को लेबल कर लेते हैं और हम उसे फाइनल समझ लेते हैं। जबकि जब आप मेरी एज ग्रुप में आएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि looks don't matter, your height doesn't matter, nothing matters, nothing defines you, your life story defines you and everyone's life story is different. फिर आते हैं आपके एकेडमिक्स, क्योंकि हमें ये फीड करा जाता है, जो कि मैं कहूँगी कि बहुत गलत भी नहीं है, because parents तो यही चाहते हैं कि I T I M life है, उसके आगे कोई लाइफ नहीं है, ठीक है। तो डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो, अगर इंजीनियर बनने बन रहे हो तो I I T I M से पढ़ो, और डॉक्टर बन रहे हो तो, तो कोई भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल मिल जाए, क्योंकि सरकारी की जो है फीस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो बहुत प्रेशर होता है बच्चों पे। या फिर डी यू में एडमिशन ले लो, डी यू के बाद I S B से आप एम बी ए कर लेना, ठीक है। उसके बाद आते हैं आपके सोसाइटल एक्सपेक्टेशंस। सोसाइटल एक्सपेक्टेशंस भी यही होते हैं, इस तरीके से ड्रेस करो, जबकि लड़कियों का मन होता है हम तो इस तरीके से करेंगे, सबका होता है, हमारा भी होता था, ठीक है। उसके बाद social media, now this is very alarming. Social media ने पिछले कुछ टाइम में जिस तरीके से टर्न लिया है वो बहुत ही डॉन्टिंग है। यहाँ पे हम दूसरों की लाइफ को कंपेयर करते हैं अपनी लाइफ से और फिर एक परसेप्शन बना लेते हैं। देखिए इसको इस तरीके से लीजिए कि जब आप किसी से पहली बार मिलेंगे तो you will put the best out of your life, right. ऐसे ही लोग क्या करते हैं, सोशल मीडिया पे करते हैं that they put the best of their lives, और हम उसे ये सोचते हैं कि यार इनकी लाइफ ऐसी है और मेरी तो बहुत ख़राब है, ठीक है। ये बहुत गलत है, ये बिल्कुल भी ट्रू नहीं है। This is one of the fakest things to be on planet in twenty first century. फिर आता है फैमिलियल सपोर्ट सिस्टम। देखिए फैमिलियल सपोर्ट सिस्टम की बात करें तो मुझे लगता है मेरी एज ग्रुप में सबने एक, एक ना एक बार तो ये सो, एक नहीं कम से कम दस बार सोचा होगा यार मेरे घर वाले मुझसे प्यार नहीं करते, मैं तो भाग जाऊंगा या मैं भाग जाऊंगी, ठीक है। जबकि ये पैटर्न तब था जब हमारे मम्मी पापा जो है, मम्मी पापा में से पापा जॉब करते थे और मम्मी बच्चों का ध्यान रखती थी, घर का काम करती थी या हाउस वाइफ्स थी, घर देखती थी, ठीक है। आज के टाइम में क्या हो गया है कि दोनों ही पेरेंट्स वर्किंग है। How to sit at home in this economy, इतने इन्फ्लेशन में, ठीक है। तो मैं पेरेंट्स की भी बात समझती हूँ, बच्चों की फीस इतनी ज़्यादा हो गई है, तो क्या होता है कि बच्चे बहुत ही डिसओरिएंटेड फील करते हैं क्योंकि वो किसी से कनेक्ट ही नहीं कर पाते। अब हम जॉब करते हैं, हम घर पे जाते हैं, हम जाके सो जाते हैं, तो ऐसे ही पेरेंट्स पेरेंट्स का है कि वो कितना टाइम बच्चों को दे पाते हैं। So that make makes children feel so that makes children feel कि वो जो है किसी तरीके से सपोर्ट सिस्टम उनका फुलफिल नहीं है। Next point is publicity of suicide by media. अब इसका मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ कि जब सुशांत सिंह राजपूत जो एक्टर थे जाने माने, उन्होंने suicide करा था, तो जो मीडिया का कवरेज था वो इतना ज़्यादा ओवरवेलमिंग था, इतना ज़्यादा ओवरवेलमिंग था कि India के कई पार्ट से suicide के केसेस सुनाई दिए थे। तो क्या होता है जब हम किसी के बारे में बहुत ज़्यादा सुनते हैं ना, तो वो हमारे दिमाग में बैठ जाता है और हमें लगता है अच्छा ये भी ऑप्शन है, अच्छा मेरी लाइफ में कोई प्रॉब्लम चल रही है और मैं कंटिन्यूसली suicide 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 सुन रही हूँ, तो मुझे लगेगा ये भी मेरी लाइफ में ऑप्शन है, ठीक है। तो ये जो मीडिया का पब्लिसिटी है ना suicide का, वो भी एक ऐसे सेंस में जो गलत ना लगे। देखिए मैं ये नहीं कह रही कि जो इस बारे में सोच रहे हैं वो गलत है या जिन्होंने करा है वो गलत है, हमें नहीं पता कि वो अपनी लाइफ के किस पॉइंट पे थे जो उन्होंने इतना ग्रेव डिसीजन लिया। पर मैं फिर कहूँगी कि सब कुछ सॉल्वेबल है, सब कुछ सॉल्व हो सकता है, प्लीज़ ऐसा ना करें। Now how can we prevent suicide? तो देखिए इसमें बहुत ही बेसिक चीज़ें होती हैं कि मेंटल हेल्थ सपोर्ट प्रोवाइड करना है विक्टिम्स को। ये दो तरीके से हो सकता है। सबसे पहला तरीका ये है कि जो पर्सनल लेवल पे जो फैमिली और फ्रेंड्स है, वो अगर कोई कह रहा है कि मुझे डिप्रेशन है, मुझे एंग्जाइटी है, तो उसकी बातों पे ध्यान दें, ना कि मजाक बनाएं। तो सबसे बड़ा मेंटल हेल्थ सपोर्ट आपके फ्रेंड्स और फैमिली से आता है। दूसरा होता है आपका इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट। अगर हम इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट की बात करें, गवर्नमेंट मेजर्स की बात करें, तो गवर्नमेंट ने क्या करा है कि मेंटल हेल्थ को एज पब्लिक हेल्थ प्रायोरिटी में डाला है और नेशनल नेशनल स्ट्रैटेजी बनाई है आपके suicide के against, for prevention of suicide, जो World Health Organization के साउथ ईस्ट एशिया रीजन के आपके suicide प्रिवेंशन स्ट्रैटेजी से मैच करती है, जिसका कहना है कि by two thousand thirty there has to be a reduction of ten percent in suicide. ठीक है, फिर आती है अप्रोप्रिएट मीडिया रिपोर्टिंग। जब सुशांत सिंह राजपूत गए थे तो एक महीने तक मिनिमम चौबीस घंटे टीवी पे चला था उनके suicide के बारे में। मैं ये नहीं कह रही कि वो गलत था, लेकिन उसने किस तरीके से हमारी सोसाइटी को इम्पैक्ट करा था कि उस वक्त suicide रेट भी हल्का सा बढ़ा था, एटलीस्ट बढ़ा नहीं था तो पब्लिसाइज हुआ था, and there was a wave of depression. अगर आप कोई भी वॉर लें, जब इसराइल और गाजा का वॉर शुरू हुआ था, जब इसराइल और पैलेस्टीन का वॉर शुरू हुआ था, तो इतना ज़्यादा एक डिप्रेसिंग माहौल हो गया था, because you were seeing people being killed in numbers, in huge number. And please remember that people are not stats to be read as data by others. आप स्टैट्स नहीं हैं, राइट right? फिर आता है आपका रिफॉर्म्स इन करिकुलम, जो कि बहुत ज़रूरी है। रिफॉर्म्स होने चाहिए करिकुलम में। फॉर एग्जाम्पल स्कैंडिनेवियन नेशंस में देखें अगर आप, तो वहाँ पे पाँच साल की उम्र तक सिर्फ प्लेवे होता है, वहाँ पे बुक्स नहीं प्रोवाइड करी जाती कि पाँच साल तक आपको जो सीखना है आप खेल के सीखें। फिर आती है आपकी बीइंग रिस्पॉन्सिव। आपको रिस्पॉन्सिव बनना है। रिस्पॉन्सिव कैसे बनना है? अगर कोई आपसे कह रहा है कि मैं डिप्रेशन में हूँ, तो आपको रिकॉग्नाइज करना है उसकी उस स्टेट ऑफ माइंड को, ठीक है। फिर आते हैं आपके इंस्टीट्यूशनल मेजर्स। गवर्नमेंट ने आयुष आयुष्मान भारत वगैरह जैसी काफ़ी स्कीम्स निकाल रखी हैं, but this has to be more vocal, क्योंकि बहुत ही स्टिग्मा है suicide के अगेंस्ट, लोग खुल के बात नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आज हम ख़त्म करते हैं अपना ये लेक्चर। बट मैं आपसे फिर भी एक चीज़ बोलना चाहूँगी, क्योंकि हमने थोड़ा सा पढ़ा है कि इस चीज़ को कभी अपने दिमाग में भी मत लाइएगा। People are not stats, you are not statistics, you have a life, you are a universe in whole. तो thank you.